आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो, तो क्वेश्चन है what is the extinct animals documented by IUCN Red List as per 2004 in the last 500 years. तो क्वेश्चन का मतलब है लास्ट 500 इयर्स में कितने एनिमल्स एक्सटिंक्ट हुए हैं, कितने एनिमल्स, कितने extinct एनिमल्स को IUCNRed List में डॉक्यूमेंट किए, डॉक्यूमेंट किए हैं। और ये पूछ रहे हैं 2004 के डेटा, 2004 में कितने एनिमल्स को डॉक्यूमेंट किया था IUCNRed List ने, ठीक है। तो पहले extinct एनिमल्स का, एनिमल्स का मीनिंग समझते हैं। एक्सटिंक्ट, extinct एनिमल्स या ऑर्गेनिजम्स मतलब जो ऑर्गेनिजम्स या ग्रुप या species of organisms that once existed, मतलब वन पहले कई सालों पहले वो एग्जिस्ट करते थे, मतलब लिविंग थे इस अर्थ में, और अब वो नहीं है। और अब मतलब कंप्लीटली वो स्पीशीज जो है इरेडिकेट हो चुका है। और ये हो सकता है कुछ नेचुरल इफेक्ट से या पोचिंग से, ऐसा, ठीक है। और फॉर एग्जांपल इसका मोस्ट कॉमन एग्जांपल हम समझ सकते हैं डायनासोरस, जो कई साल पहले थे पर अब नहीं है, वो एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, ठीक है। और IUCN क्या है? IUCN है International Union for Conservation of Nature. तो ये एक इंटरनेशनल यूनियन है जो नेचर की कंजर्वेशन, नेचर की कंजर्वेशन को देखते हैं या उसके ऊपर कुछ रूल्स बनाते हैं, ठीक है। और इसे फाउंड किया था फिफ्थ अक्टूबर 1948 में, ठीक है। और ये एक डॉक्यूमेंट रखते हैं, वो है रेड लिस्ट, ठीक है। और इस रेड लिस्ट में जो भी थ्रेटेंड स्पीशीज है, मतलब जो भी स्पीशीज एक्सटिंक्ट होने की वर्ज में है, उनका लिस्ट लिखते हैं, ठीक है। और इसे स्पेशल केयर दिया जाता है इन, इन ऑर्गेनिजम्स, ये प्लांट हो सकता है या, या कोई एनिमल्स हो सकता है, और इन्हें एक्स्ट्रा केयर से, अ, उनकी प्रोटेक्शन दिया जाता है, ठीक है। और 2004, एज पर 2004 में पास्ट 500, 500 इयर्स में कितने एनिमल्स एक्सटिंक्ट हुए, हुए थे, उसका काउंट है सेवन एटी, एटी फोर एनिमल्स, ठीक है। 784 एनिमल्स एक्सटिंक्ट हुए थे। तो ऑप्शंस देखते हैं, ए है 338, बी 359, सी 2000 और डी है 784। तो 2004 की डॉक्यूमेंट में जो लास्ट 500 इयर्स में हमें मिला 784 एक्सटिंक्शन, ठीक है। तो ये हमारा राइट आंसर है, 784 एनिमल्स। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।